Hello friends, welcome to NewAgeGuru. और आज हम लोग इस वीडियो में बिहार प्रवर्तन अवर निरीक्षक के लिए पांचवा प्रैक्टिस सेट देखेंगे, जो कि बिहार दारोगा मेंस के लिए भी होगा और बिहार एसएससी इंटर लेवल का जो मेंस एग्जाम होने वाला है उसके लिए भी उपयोगी साबित होगा। तो मैं आज बहुत दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूं, लेकिन आज से आप लोगों को रेगुलर जो है वीडियो मिलता रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं। इसमें मैंने 50 प्रश्नों को लिया है जीके का और सभी पे विस्तार से चर्चा की गई है। पहला प्रश्न है, किस किले में अकबर ने जहांगीरी महल बनवाया था? ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर, आगरा में। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 में शामिल है? दूसरा का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी। कार्योत्तर विधि से संरक्षण, दोहरे दंड से संरक्षण और आत्म अभिशंसन से संरक्षण, ये तीनों ही प्रावधान अनुच्छेद 20 में शामिल है। अनुच्छेद 20 जो है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण से संबंधित है। इसके तहत तीन प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन है, मतलब मौलिक अधिकार का वर्णन है। किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा मिलेगी। अपराध करने के समय जो कानून है इसी के तहत सजा मिलेगी, न कि पहले और बाद में बनने वाले कानून के तहत। और तीसरा है, किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। तो तीन प्रावधान है अनुच्छेद 20 में। और अनुच्छेद 20 और 21 जो है ये स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है, जिसे कि आपातकाल के समय में भी निलंबित नहीं किया जा सकता है। तीसरा प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन ए हो जाएगा कुरुंग कुमे, अरुणाचल प्रदेश। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक भक्ति दर्शन पुष्टि मार्ग का संस्थापक था? ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा वल्लभाचार्य। इन्होंने वल्लभ नामक संप्रदाय की स्थापना भी की थी। आइए जानते हैं एक एक के बारे में। पहले, सबसे पहले रामानुजाचार्य दक्षिण भारत के संत थे। ये भक्ति आंदोलन के पहले संत थे रामानुजाचार्य। इन्होंने श्री संप्रदाय की स्थापना की और भगवान विष्णु की भक्ति पर बल दिया। विशिष्टता द्वैतवाद का प्रचार प्रसार किया और ब्रह्म सूत्र पर टीका श्री भाष्य नाम से इन्होंने लिखा था। दक्षिण भारत में विष्णु के अवतार ये माने जाते हैं।
दूसरे हैं रामानंदाचार्य रामानंद, जो कि कबीर के गुरु थे। भक्ति आंदोलन के उद्भव दक्षिण भारत में हुआ, लेकिन दक्षिण भारत से उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन को लाने का श्रेय किसे जाता है? रामानंद को। इन्होंने बैरागी संप्रदाय की स्थापना की और राम की आराधना पर बल दिया। पुरोहितवाद को इन्होंने चुनौती दी और पहले संत थे जिन्होंने स्त्रियों के मोक्ष के द्वार खोले थे, रामानंद ने। प्रथम भक्ति संत थे जिन्होंने हिंदी भाषा को अपने मत के प्रचार का माध्यम बनाया था और जाति प्रथा का विरोध करते हुए उन्होंने सभी जाति के लोगों को अपना शिष्य बनाया था। उनके कुछ शिष्य मतलब बारह शिष्य थे। धन्ना जो कि जाट, सेनदास नाई, रैदास चर्मकार, कबीर जुलाहा, पीपा राजपूत, भवानंद, सुखानंद, सुरानंद, परमानंद, महानंद, पद्मावती एक महिला थी और सुरसुरी भी एक महिला थी। इसमें कबीर, रैदास, सेनदास और पीपा के उपदेश जो है आदि ग्रंथ, सिखों के आदि ग्रंथ में संकलित है। इसके बाद निम्बार्काचार्य, रामानुजाचार्य के समकालीन कर्नाटक के संत जिन्होंने सनक संप्रदाय की स्थापना की और विष्णु की आराधना पर बल दिया था। वाकाटकों के पतन के पश्चात निम्न में से किसने उत्तरी कर्नाटक के समुद्र तटीय पट्टी में कदम्ब राज्य की स्थापना की थी? ऑप्शन बी मयूर शर्मन ने। मयूर शर्मन एक ब्राह्मण था। ऐतिहासिक साक्ष्य के अनुसार कदम्ब राज्य का संस्थापक मयूर शर्मन नाम का एक ब्राह्मण था जो विद्या अध्ययन के लिए कांची में रहता था और किसी पल्लव राज्याधिकारी द्वारा अपमानित होकर उसने चौथी शताब्दी ईस्वी के मध्य लगभग 345 ईस्वी में प्रतिशोध स्वरूप कर्नाटक में एक छोटा सा राज्य स्थापित किया और इस राज्य की राजधानी वैजयंती अथवा बनवासी थी। मयूर श्रवण ने 18 बार अश्वमेध यज्ञ कराया था। इसके बाद जानिए भास्कर बर्मन के बारे में। ये आधुनिक राज्य असम को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? कामरूप और प्राग ज्योतिषपुर। भास्कर बर्मन कामरूप के वर्मन वंश का अंतिम महान शासक था। भास्कर बर्मन हर्षवर्धन का समकालीन था। बाणभट्ट की रचना हर्षचरित में उसका वर्णन है। इसके बाद ईशान बर्मन। ईशान बर्मन कन्नौज का मौखरी वंश जो कि गुप्तों के सामंत थे उसका राजा था। यशोवर्मन जो जेजाक भुक्ति अर्थात आधुनिक बुंदेलखंड का राजा था। ठीक है, जेजाक भुक्ति और पुंडवर्धन भुक्ति ये सब गुप्त काल में मिलते हैं। और वह जो है यशोवर्मन चंदेल वंश का सबसे प्रतापी राजा माना जाता है। यशोवर्मन ने खजुराहो में एक विशाल विष्णु मंदिर जो कि कंदरिया महादेव मंदिर के नाम से प्रसिद्ध है उसका निर्माण करवाया था। इस मंदिर को चतुर्भुज मंदिर भी कहा जाता है। छठा प्रश्न है, प्राचीन काल में कृष्णा और गोदावरी नदी की घाटियों में निम्नलिखित में से किस मूर्ति शिल्प कला का विकास हुआ था?
ऑप्शन बी हो जाएगा अमरावती कला। आइए इन सभी कला के बारे में अब विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले चालुक्य कला। इसके प्रमुख केंद्र थे ऐहोल, वातापी या बादामी, पट्टदकल और आलमपुर। ऐहोल में चालुक्यों के प्रारंभिक मंदिर प्राप्त होते हैं, जिस कारण इसे मंदिरों का नगर कहा गया है। चालुक्य वंश के अंतिम शासकों ने कला के लिए पट्टदकल और आलमपुर को चुना था। पट्टदकल के विरूपाक्ष मंदिर का स्थापत्य अति विशिष्ट है। इसके अलावा यहाँ के मंदिरों में संगमेश्वर और पापनाथ मंदिर प्रमुख हैं। पल्लवों के अधीन एक विशिष्ट शैली का विकास हुआ, जिसे द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। पल्लवों की मंदिर स्थापत्य शैली पल्लव राजाओं के नाम पर चार भागों में, चार शैलियों में बांटी हुई है। पहला है महेंद्र वर्मन शैली। इसके मंदिर अपनी सादगी के लिए विख्यात हैं। पल्लव राजा महेंद्र वर्मन के समय वास्तुकला में मंडप का निर्माण शुरू हुआ। इस शैली के अंतर्गत आने वाले मंडपों में मुक्तम का कल भटकम मंडप, वल्लभ का बृहत बसंतेश्वर मंडप और तिरुचिरापल्ली का ललिताकुर पल्लवेश्वर गृह मंडप अधिक प्रसिद्ध है। दूसरी शैली थी मामल शैली। इसके मंदिरों की मुख्य विशेषता मंडप एवं रथ है। इस शैली की विशेषता का नमूना है बराह, महिष और पंच पांडव एवं सप्त पैगोडा के मंदिर। इसके बाद तीसरा है राजसिंह शैली के मंदिर। इसमें प्रमुख है महाबलीपुरम का समुद्र तटीय मंदिर या शोर मंदिर या तटीय शिव मंदिर, कांची का कैलाशनाथ एवं वैकुंठ पेरुमल के मंदिर। चौथा नंदीवर्मन अथवा अपराजित शैली। इसके मंदिर छोटे हैं। इनके निर्माण में स्तंभ शीर्षों के विकास के अतिरिक्त कोई नवीनता दिखाई नहीं देती है। इस शैली के प्रमुख मंदिर है कांचीपुरम के मुक्तेश्वर और मतंगेश्वर मंदिर और गुद्दीमल का परशुरामेश्वर मंदिर। भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन डी हो जाएगा केवल उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। न्यायिक पुनर्विलोकन न्यायपालिका की वह शक्ति है जिसके द्वारा वह कार्यपालिका एवं विधायिका के उन कानूनों तथा आदेशों को असंवैधानिक घोषित कर सकती है जो संविधान के आदर्शों के विपरीत हो। संविधान में अनुच्छेद तेरह, बत्तीस, दो सौ छब्बीस के द्वारा उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति दी गई है। हालांकि संविधान में इसका उल्लेख नहीं है। इंदिरा गांधी और राजनारायण मामले 1975 में न्यायालय ने कहा कि न्यायिक पुनर्विलोकन संविधान का मूल ढांचा है, जिसमें कि राजनारायण जो है इंदिरा गांधी के एमपी चुने जाने को चुनौती दी थी। भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन का आधार है विधि का शासन, मतलब कानून का शासन। न्यायिक पुनर्विलोकन के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय राज्य के किसी भी कानून को अवैध घोषित कर सकता है। यह प्रथा जो है भारत और अमेरिका में प्रचलित है। सबसे पहले अमेरिका में इसे अपनाया गया था। विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवासरत है?
ऑप्शन ए सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, मतलब साढ़े सत्रह प्रतिशत। भारत की कुल जनसंख्या एक अरब इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर, जिसमें महिलाओं की जनसंख्या अड़तालीस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत है और पुरुषों की जनसंख्या है इक्यावन दशमलव चार सात प्रतिशत। किस वर्ष में प्रसिद्ध कांग्रेस लीग समझौता हुआ था? ऑप्शन सी वर्ष 1916 में। 1916 के लखनऊ अधिवेशन के बारे में जानते हैं। अध्यक्ष थे एसी मजुमदार। वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग का भी अधिवेशन हुआ। कांग्रेस और मुस्लिम लीग में बाल गंगाधर तिलक ने समझौता कराया था, जिसमें मुस्लिम लीग की पृथक निर्वाचक क्षेत्र की मांग को स्वीकार कर लिया गया था। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में मतैक्य का काल, मतलब एक मत होने का काल जो 1916 से 22 तक रहा, यह प्रश्न भी पूछा जाता है। लखनऊ अधिवेशन में अतिवादियों मतलब गर्म और नरम दल का पुनर्मिलन हुआ, जो कि सूरत अधिवेशन 1907 में अलग हो गए थे और इसकी प्रमुख शिल्पी एनी बेसेंट थी। इसी अधिवेशन में पहली बार महात्मा गांधी चंपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत कराए गए थे। 1917 में चंपारण आंदोलन हुआ था। सुंदरबन की वनस्पति होती है। ऑप्शन डी हो जाएगा मैंग्रोव प्रकार की। सुंदरबन भारत और बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। नदी डेल्टा कैसे बनता है? अत्यंत धीमी गति से नदी के बहने और अपने साथ लाई गई मिट्टी को मुहाने पर जमा कर देने से। बहुत सी प्रसिद्ध वनस्पतियों और प्रसिद्ध बंगाल टाइगर का यहाँ पर निवास स्थान है। यहाँ पर बड़ी तादाद में सुंदरी नामक पेड़ मिलते हैं, इसीलिए इसे सुंदरबन कहा जाता है। सुंदरी पेड़ जो है ईंधन के लिए मूल्यवान लकड़ी उपलब्ध कराने वाला एक विशाल मैंग्रोव वृक्ष है। जब नदी में अत्यधिक मात्रा में सीवेज छोड़ा जाता है तब उसका बीओडी क्या होता है? कम हो जाता है, बढ़ जाता है, कुछ कम होता है, अप्रभावित रहता है। ऑप्शन बी हो जाएगा बढ़ जाता है। बीओडी क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, मतलब जैविक ऑक्सीजन मांग। सूक्ष्म जीवों द्वारा कार्बनिक पदार्थों के अपघटन के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा को बीओडी कहा जाता है। जल प्रदूषण की एक श्रेणी में ऑक्सीजन से क्षीण अवशिष्ट आता है, इसे जैविक अपशिष्ट कहा जाता है, जिसे ऑक्सीजन जीवी बैक्टीरिया से गलाया जाता है। जल में मौजूद ऑक्सीजन को बड़ी संख्या में बैक्टीरिया अपशिष्ट को गलाने के लिए प्रयोग करते हैं। इस प्रक्रिया में पानी की गुणवत्ता में कमी आ जाती है। ऑक्सीजन की वह मात्रा जिससे जैविक तत्वों की एक निश्चित मात्रा को गलाया जाए उसे जैविक ऑक्सीजन मांग या बीओडी कहा जाता है। पानी में बीओडी की मात्रा जो है प्रदूषण के स्तर का सूचक होती है। निम्नलिखित में से काराकोरम क्या है?
ऑप्शन है पर्वत श्रेणी है, काराकोरम दर्रा भी है। काराकोरम भारतीय क्षेत्र से पाकिस्तानी भूमि तक फैली हुई ग्रेनाइट पट्टिताश्म का विशाल पर्वत पिंड है। यह ट्रांस हिमालय का एक भाग है जो पामीर की गांठ से निकलकर हिमालय के समानांतर स्थित है। यह श्रेणी उत्तर में पामीर, दक्षिण में सिंधु तथा श्योक नदियों के बीच फैली हुई है। इस श्रेणी की सर्वोच्च चोटी है के टू, मतलब गॉडविन ऑस्टिन, जो कि भारत की सर्वोच्च चोटी भी है। इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर। भारत में व्यापक मुद्रा मतलब एम थ्री का सूचक क्या है? पांच प्रकार हैं, एम जीरो या M, M one, M two, M three और एम फोर। ऑप्शन डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। आइए एक एक के बारे में जानते हैं। एम जीरो या एम क्या है? रिजर्व मनी इसको कहा जाता है। क्या क्या इसमें आता है? प्रवाह में मुद्रा मतलब प्रचलन में जो मुद्रा है, प्लस आरबीआई के पास बैंकों का जमा, प्लस आरबीआई के पास अन्य जमा। एम वन को संकीर्ण या नैरो मनी कहा जाता है। इसमें क्या क्या आता है? जनता के पास जो करेंसी है, जनता की जमा पूंजी मतलब बैंकिंग प्रणाली के साथ जमा की मांग और आरबीआई की अन्य जमा। एम टू को भी संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है। इसमें क्या क्या आता है? एम वन प्लस डाकघर के साथ बचत जमा। एम थ्री को ब्रॉड मनी कहा जाता है। इसमें क्या क्या आता है? एम वन प्लस बैंकों के साथ समयावधि जमा मतलब टाइम डिपॉजिट, जैसे कि रेकरिंग डिपॉजिट और फिक्स्ड डिपॉजिट। एम फोर को भी ब्रॉड मनी कहा जाता है। इसमें क्या क्या आता है? एम थ्री प्लस डाकघर बचत बैंकों के साथ सभी जमा, केवल एनएससी को छोड़ के, राष्ट्रीय बचत पत्र को छोड़ के। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून से होती है? ऑप्शन बी हो जाएगा दक्षिण पश्चिम मानसून से। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा मतलब शीतकालीन वर्षा जो है तमिलनाडु में होती है। इसके अलावा शरदकालीन वर्षा पंजाब में भी होती है। भारत के उत्तरी मैदानों में मतलब पंजाब वगैरह में जो है शीत ऋतु में वर्षा पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। भारत में शीतकालीन वर्षा उत्तर पश्चिम में होता है। भारत में सर्वाधिक वर्षा जो है मानिसराम मतलब मेघालय में, और सबसे कम वर्षा कहाँ पे होती है? लेह में। भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मतलब पट्टी जो है पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र और मेघालय है, जिसमें सबसे ज़्यादा मेघालय के मानिसराम में। भारत में औसत 200 मिलीमीटर वर्षा जो है जम्मू और कश्मीर में होती है। सुल्तान के रूप में अलाउद्दीन खिलजी ने अपने दक्षिण अभियान में निम्नलिखित में से किस राज्य को पहले जीता था?
ऑप्शन ए हो जाएगा देवगिरी को। अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या था? दक्षिण भारत की संपत्ति को प्राप्त करना। दक्षिण अभियान का क्रम क्या है? देवगिरी को 1307 में आक्रमण किया, तेलंगाना 1309-10 में, होयसल की राजधानी द्वार समुद्र में तो होयसल पे 1311 में, और पांडे पर भी 1311 में, लेकिन पांडे राजवंश ने जो है अलाउद्दीन की अधीनता को कभी स्वीकार नहीं किया था। और दक्षिण अभियान का हीरो कौन था अलाउद्दीन का? मलिक काफूर, जिसे कि हजार दिनारी भी कहा जाता है क्योंकि इसे हजार दिनार में खरीदा गया था, जो कि एक हिजरा था। वातावरण में उपस्थित ऑक्सीजन का अधिकांश भाग किससे प्राप्त होता है? Option B phytoplankton. Phytoplankton या पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषक जीव हैं जो जलीय पृष्ठ के नीचे निलंबित अवस्था में रहते हैं, जैसे सूक्ष्म शैवाल और नील हरित जीवाणु। सॉलिसिटर जनरल के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? चार कथन दिए गए हैं। यह एक संवैधानिक पद है, यह एक वैधानिक पद है, भारत के न्यायवादी की सहायता करता है, भारत के राष्ट्रपति का मुख्य संवैधानिक या वैधानिक सलाहकार है। कौन सा सत्य है? कूट। ऑप्शन डी हो जाएगा, यह एक वैधानिक पद है और वह भारत के महान्यायवादी मतलब अटॉर्नी जनरल की सहायता करता है। आइए इसके बारे में जानते हैं। सॉलिसिटर जनरल केंद्र सरकार का दूसरा सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है। वह विभिन्न मामलों में अदालत में केंद्र सरकार का पक्ष रखता है। केंद्र सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी कौन होता है? अटॉर्नी जनरल या महान्यायवादी। अटॉर्नी जनरल दोनों सदनों मतलब लोकसभा राज्यसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है या बोल सकता है, लेकिन वोट देने का अधिकार उसके पास नहीं होता है। लोकसभा की किसी भी समिति या संसदीय समिति का सदस्य हो सकता है, उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती है। वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, मतलब उसी के आशीर्वाद से। वर्तमान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता, दिल्ली दंगों के बाद इनका नाम खूब आया, और अटॉर्नी जनरल है के के वेणुगोपाल। जापान में मिनी माता रोग जल में किसके प्रदूषण से हुआ था? ऑप्शन हो जाएगा पारा। मिनी माता रोग पारा से दूषित मछलियां खाने के कारण 1950 के दशक में जापान के निकटस्थ मिनी माता खाड़ी के निवासियों को मिथाइल मरकरी के कारण हुआ था। स्मॉग ऐसे स्थानों का सामान्य प्रदूषक होता है जहां पर तापक्रम अधिक होता है, तापक्रम कम होता है, वायु में एसओटी की मात्रा अधिक होती है या वायु में अमोनिया की मात्रा अधिक होती है। कौन सा ऑप्शन सही है?
ऑप्शन सी, वायु में सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है। स्मोग एक वायु प्रदूषण है जो कि स्मोक और फॉग इन दोनों को मिला के स्मोक बना है। वायु में धुएं और कोहरे का मिश्रण है। स्मोक का निर्माण तब होता है जब कारखानों, वाहनों, खेती, कोयला और औद्योगिक पौधों को जलाने वाले धुएं में मौजूद राख, सल्फर और अन्य हानिकारक रसायन कोहरे में मिलते हैं। 1945 के शिमला सम्मेलन के समय निम्नलिखित में से कौन भारत का वायसराय था? Option C Lord Wavell. आइए देखते हैं वेवेल योजना। 1945 में ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल के समय 14 जून को आई थी। वायसराय वेवेल ने योजना प्रस्तुत की थी भारत में व्याप्त गतिरोध, मतलब सांप्रदायिक या राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए। इसकी कुछ मुख्य बातें इस प्रकार थी। वायसराय की कार्यकारिणी परिषद को पुनर्गठित किया जाए और उसमें सभी दलों को प्रतिनिधित्व दिया जाए, मुख्यतः भारतीयों को। परिषद में वायसराय या सैन्य प्रमुख के अतिरिक्त शेष सभी सदस्य होंगे तथा प्रतिरक्षा विभाग वायसराय के अधीन होगा। प्रस्तावित कार्यकारी परिषद जिसके चौदह सदस्य होने थे, उसमें मुस्लिमों को 25 प्रतिशत जनसंख्या के अनुसार छह सदस्यों को चुनने का अधिकार दिया गया। कार्यकारिणी परिषद एक अंतरिम राष्ट्रीय सरकार के समान होगी। गवर्नर जनरल बिना कारण वीटो का प्रयोग नहीं करेगा। कांग्रेस के नेता रिहा किए जाएंगे और शीघ्र ही शिमला में एक सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया जाएगा। युद्ध समाप्त होने के पश्चात भारतीय स्वयं भी संविधान का निर्माण करेंगे और इस योजना को स्वीकार करने के बाद प्रांतों में धारा तिरानवे रद्द कर दी जाएगी। शिमला सम्मेलन 1945 वेवेल योजना पर विचार करने के लिए 25 जून को हुआ था। सांप्रदायिक मतभेद के कारण कार्यकारिणी का निर्माण नहीं हो सका। चौदह सदस्यीय वायसराय कार्यकारिणी परिषद में छह स्थान मुसलमानों को दिया गया। किसी प्रस्ताव पर मुसलमानों को आपत्ति हो तो उसे पास कराने के लिए वीटो यानी कि दो तिहाई बहुमत की जरूरत होगी। जिन्ना ने मुस्लिम लीग को ही मुसलमानों की एकमात्र संस्था मानते हुए कोई भी समझौता करने से इनकार कर दिया था। अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस की तरफ से शामिल हुए थे। उन्होंने भारत के राजनीतिक इतिहास में इसे वाटर शेड की संज्ञा दी। निम्नलिखित में से किस देश में महिला प्रधानमंत्री नहीं चुनी गई है? ऑप्शन डी हो जाएगा भूटान में कभी भी नहीं चुनी गई। पाकिस्तान में बेनजीर भुट्टो वगैरह, श्रीलंका में भंडारनायके चुनी गई थी, बांग्लादेश में शेख हसीना भी चुनी गई थी। निम्नलिखित में से मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है? ऑप्शन सी हो जाएगा टीकाकरण से, मिशन इंद्रधनुष। भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 25 दिसंबर 2014 को इसे शुरू किया गया। मिशन इंद्रधनुष एक बूस्टर टीकाकरण कार्यक्रम है जो कम टीकाकरण कवरेज वाले 201 जिलों में शुरू हुआ था। यह यूनिवर्सल टीकाकरण कार्यक्रम में शामिल किए गए सात रोगों के खिलाफ सात टीकों का प्रतिनिधित्व करता है, जिसमें कि रोग हैं टीबी, Poliomyelitis, hepatitis B, diphtheria, pertussis, tetanus और खसरा। इसके अलावा खसरा रुबेला और rota virus haemophilus influenza type B और पोलियो के खिलाफ भी टीकों को शामिल करने के बाद अब टीकों की संख्या हो गई है बारह। पहले सात थे, अब बारह। और कुछ चुने हुए राज्यों और जिलों में जेई मतलब जापानी इंसेफेलाइटिस और न्यूमोकोकस के खिलाफ भी टीके दिए गए हैं। मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? ऑप्शन बी हो जाएगा वाष्पीकरण के कारण। शेख बहाउद्दीन जकारिया निम्न में से किस सूफी सिलसिले से संबंधित थे? ऑप्शन बी सुहरावर्दी से। आइए जानते हैं चारों सिलसिले के बारे में। सूफीवाद दो भागों में बटा हुआ था, बाशरा जो इस्लामी रीति रिवाज और कानून को अनिवार्य समझते थे और बेशरा जो कि इस्लामी कानून और परंपरा को अनिवार्य नहीं समझते थे। सुहरावर्दी सिलसिला जो है इसके संस्थापक थे शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी, लेकिन भारत में संस्थापक बहाउद्दीन जकारिया, प्रमुख संत शेख सदरुद्दीन इनके पुत्र थे जकारिया के, उसके पुत्र शेख रुकनुद्दीन अबुल फत और शेख सदरुद्दीन ने जो है बलबन के पुत्र की पत्नी से शादी किया था। इन संतों ने शासक वर्ग एवं कुलीन वर्गों को ही अपने खानकाह में आने की अनुमति दी। चिश्ती सिलसिला भारत का सबसे प्राचीन सिलसिला, सबसे प्रसिद्ध सिलसिला, यह बाशरा सिलसिला की एक शाखा थी। इस सिलसिले के संस्थापक ख्वाजा अबू इसहाक सामी चिश्ती, लेकिन भारत में संस्थापक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गोरी के साथ भारत आए थे। उनकी गतिविधियों का केंद्र कौन सा बना? अजमेर। इन्हें गरीब नवाज भी कहा जाता है। इसके प्रमुख संत सभी भारत में प्रसिद्ध हुए। शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख हमीदुद्दीन नागौरी, बाबा फरीद या फरीदुद्दीन गंजे शकर, जिन्होंने बलबन की पुत्री हुजैरा से शादी की और अनेक रचनाएं इनकी गुरु ग्रंथ साहिब में भी शामिल है। शेख निजामुद्दीन औलिया, इन्हें महबूब इलाही और सुल्तान उल औलिया भी कहा जाता है। शेख नसीरुद्दीन, इन्हें चिरागे देहलवी मतलब दिल्ली का चिराग कहा जाता है। शेख सलीम चिश्ती, इन्हीं के आशीर्वाद से अकबर को पुत्र की प्राप्ति हुई थी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने हमीदुद्दीन नागौरी को सुल्तान तारकीन मतलब सन्यासी का सुल्तान की उपाधि दी थी। दक्षिण भारत में चिश्ती सिलसिला को प्रसिद्धि दिलाने का श्रेय शेख बुरहानुद्दीन गरीब को जाता है।
इसके बाद कादरी सिलसिला, संस्थापक शेख अब्दुल कादिर जिलानी, भारत में संस्थापक शेख मोहम्मद जिलानी। इनको पीराने पीर मतलब संतों के प्रधान और पीरे दस्तगीर मददगार संत आदि की उपाधियां प्राप्त थी। संगीत पसंद नहीं थे कादरी सिलसिले वाले को, शासकीय सेवा को अच्छा मानते थे। हरे रंग की पगड़ियां सिर पे धारण करते थे, गुलाब का फूल लगाते थे जो शांति का प्रतीक था। इसके प्रमुख संत हुए शेख मीर मोहम्मद उर्फ मियां मीर, शेख मुल्ला शाह बदख्शी। मुगल बादशाह शाहजहां का पुत्र दारा शिकोह इस सिलसिले का अनुयायी था। दारा शिकोह मुल्ला शाह बदख्शी का शिष्य था। इसके बाद नक्शबंदी सिलसिला, संस्थापक बहाउद्दीन नक्शबंदी, भारत में संस्थापक ख्वाजा बाकी बिल्लाह। भारत में सर्वाधिक कट्टर सिलसिला, इसके सभी संत जो हैं बहुत ही कट्टर थे। शरीयत के का-, कानून के पालन पर पूर्णतः बल दिया। शिया और हिंदू को समान विरोधी मानते थे। धर्म परिवर्तन में शक्ति के प्रयोग को अच्छा मानते और संगीत विरोधी थे, ये मुख्य बात है। सरकारी सेवा को अच्छा मानते थे। प्रमुख संत हुए शेख फारूक अहमद सरहिंदी, शेख मोहम्मद मासूम औरंगजेब के गुरु, इन्हीं के प्रभाव में आके औरंगजेब जो है इतना कट्टर बना। शेख हुजतुल्लाह और शेख अब्दुल अली जुबेर, शाहवली उल्लाह और ख्वाजा मीर दर्द। निम्नलिखित में से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? ऑप्शन बी ओजोन परत अवक्षय को रोकने से। मॉन्ट्रियल कनाडा में है। ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाले विभिन्न पदार्थों क्लोरोफ्लोरोकार्बन मतलब सीएफसी एवं अन्य ओजोन ह्रासक पदार्थों जैसे कि हैलोन, सीसीएल फोर के उत्पादन और उपभोग पर नियंत्रण के उद्देश्य से विश्व के कई देशों ने 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए थे, जिसे आज विश्व का सबसे सफल प्रोटोकॉल माना जाता है। इस प्रोटोकॉल पर विश्व के एक सौ सत्तावन पक्षकारों ने उस समय हस्ताक्षर किए हैं। एस्ट्रोसेट उपग्रह प्रक्षेपित करने का उद्देश्य निम्न में से किस पर शोध किया जाना है? एस्ट्रोसेट उपग्रह। ऑप्शन ए खगोल विज्ञान। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में अक्षय ऊर्जा के रूप में घोषित किया गया है? ऑप्शन सी हो जाएगा महासागरीय ऊर्जा को। सर्वोच्च न्यायालय के किस निर्णय ने अंतिम रूप से संसद की शक्तियों को प्रभावित किया?
सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। सभी के बारे में थोड़ा थोड़ा जानते हैं। ए के गोपालन बनाम मद्रास राज्य 1950 के निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने अनुच्छेद 21 की व्याख्या करते हुए दैहिक स्वतंत्रता का शब्दशः अर्थ निकालकर इसे स्वतंत्रता से भिन्न बताया और इसका अर्थ मात्र उसके शरीर के अंगों का स्वतंत्रता बताया। अतः अनुच्छेद 21 को अनुच्छेद 19 के साथ नहीं पढ़ा जा सकता, दोनों भिन्न भिन्न है। अतः जीवन का अधिकार विचाराभिव्यक्ति और आवागमन के अधिकार नहीं रखता है। उसके बाद सज्जन सिंह बनाम राजस्थान सरकार 1965, संसद को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन करने की शक्ति है। गोलकनाथ बनाम पंजाब सरकार उन्नीस सौ सड़सठ, संसद को संविधान के भाग तीन मतलब मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार नहीं है। केशवानंद भारतीवाद उन्नीस सौ तिहत्तर में उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत प्रतिपादित किया, लेकिन ये नहीं बताया कि मूल ढांचा क्या है। धान कौन सी फसल है? रबी की, खरीफ की, जायद की, या इनमें से कोई नहीं? ऑप्शन भी हो जाएगा खरीफ की फसल है, क्योंकि इसे गर्मी में रोपा जाता है। रबी फसलें जो है सर्दी के मौसम में रोपी जाती है। भारत में खरीफ की फसल बरसात के मौसम में जून से अक्टूबर माह में उपजाई जाती है, जैसे कि धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, कपास, मूंगफली, उड़द इत्यादि। रबी फसलें अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली फसलें जैसे गेहूं, जौ, जई, चना, मटर, मसूरी, लाही, सरसों, बरसीम और आलू। गर्मा फसलें या जायद फसल भी इनको कहा जाता है। इनकी बुआई फरवरी मार्च में की जाती है, जैसे खरबूज, तरबूज, ककड़ी और कई प्रकार की सब्जियां। इसके अलावा नकदी फसल भी आते हैं, जैसे कि आलू, गन्ना, कपास और तंबाकू, ये चारों नकदी फसल में आते हैं। निम्नलिखित में से किस बादशाह के समय मुगल चित्रकला अपने सर्वोच्च शिखर पर पहुंची? ऑप्शन सी हो जाएगा जहांगीर के समय। जहांगीर के समय चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। जहांगीर स्वयं एक महान चित्रकार एवं कला का पारखी था। इसके समय ईरानी शैली का प्रभाव कम हुआ और यूरोपीय शैली का प्रभाव बढ़ने लगा। प्रकृति चित्रण मुगल चित्रकला की प्रमुख विशेषता इस समय बन गई, जैसे दुर्लभ फूल, वनस्पतियों और पशु पक्षियों का चित्र। जहांगीर का सबसे प्रिय चित्रकार अबुल हसन था, जिसने इसके राज्यारोहण का चित्र बनाया। जहांगीर ने इसे नादिर उल जमा अपने समय का अद्भुत उपाधि दी। दूसरा मशहूर चित्रकार मंसूर था, जो लघु चित्रों के चित्रण में विशिष्ट था। मंसूर ने साइबेरिया के सारस और लाल फूलों की बहार, बंगाल का एक पुष्प, उसका चित्र बनाया। एक अन्य विशिष्ट चित्रकारों में विशन दास था, जिसने जहांगीर जिसे जहांगीर ने फारस के सम्राट एवं उसके दरबारियों का चित्र बनाने के लिए भेजा था।
अन्य जो चित्रकार थे फारूक बेग, दौलत मनोहर, बिशनदास मंसूर, अबुल हसन, गोवर्धन मुराद और मोहम्मद नादिर थे। फारूक बेग ने बीजापुर के शासक आदिल शाह का चित्र बनाया था। जहांगीर के निर्देश पर चित्रकार दौलत ने अपने साथ चित्रकार बिशनदास, गोवर्धन, अबुल हसन के छवि चित्र एवं स्वयं का एक छवि चित्र बनाया था। उस्ताद मंसूर पक्षी चित्र विशेषज्ञ एवं अबुल हसन व्यक्ति चित्र विशेषज्ञ था। अकबर के समय के चित्रकार देखते हैं दसवंत और बसावन, ये दोनों बहुत ही फेमस थे। केशव, लाल मुकुंद, फारूक बेग, मिस्किन, माधव, जगन, महेश, खेमकरन, तारा, सांबल, हरिवंश, राम, मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल समद। बसावन को चित्रकला के सभी क्षेत्रों, रेखांकन, रंगों के प्रयोग, छवि चित्रकारी, भूदृश्यों के चित्रण में महारत हासिल थी, इसलिए इसे अकबर के समय का सबसे बेस्ट चित्रकार माना जाता है। बसावन की सर्वोत्कृष्ट कृति जो है एक दुबले पतले घोड़े के साथ मजनू का निर्जन एवं उजाड़ क्षेत्र में भटकता हुआ चित्र था। अकबर के समय पहली बार भित्ति चित्रकारी की शुरुआत हुई थी। शाहजहां के समय के चित्रकार थे गोवर्धन, मोहम्मद नादिर, बालचंद्र, अनूप, चतुर, विचित्र और चिंता रमन। भारत के किस राज्य में सिंधु घाटी सभ्यता का स्थान बनावली स्थित है? ऑप्शन सी हरियाणा के हिसार में यह स्थित है। इसकी खोज 1973 में आर एस बिष्ट ने की थी। यहाँ से जल निकासी के साक्ष्य नहीं मिले हैं, खिलौना हल के साक्ष्य यहाँ पर मिले हैं। जल निकासी के साक्ष्य जो है हड़प्पा सभ्यता के दो स्थानों से नहीं मिले, कालीबंगा और बनावली, इसको याद रखना है। सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन सी हो जाएगा फुटबॉल से यह संबंधित है। सुब्रतो कप जो है अंतर्राष्ट्रीय इंटर स्कूल फुटबॉल टूर्नामेंट है। क्रिकेट में उपयोग किए जाने वाला शब्द हॉटस्पॉट क्या है? ऑप्शन डी हो जाएगा infrared imaging system. Hotspot is an infrared imaging system used in cricket to determine whether the ball has struck the batsman bat और पैड। ठीक है, बैट्समैन बैट और पैड को टच किया है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए किया जाता है। Hotspot requires two infrared cameras on opposite side of the ground above the field of the play that are continuously recording an image. Commonwealth 2022 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन बी बर्मिंघम ब्रिटेन में। निम्नलिखित में से कौन हरित गृह गैस नहीं है? ठीक है, ग्रीन हाउस गैस कौन नहीं है?
ऑप्शन बी नाइट्रोजन नहीं है। वातावरण में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाली ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन है? सी ओ टू सबसे प्रमुख यही है, सी ओ टू, मीथेन है, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ और फ्लोरीनीकृत गैसें। मानव द्वारा निर्मित या संश्लेषित ग्रीन हाउस गैसें हैं C F C chlorofluorocarbon, hydrofluorocarbon H F Cs और परफ्लोरोकार्बन पी एफ सीज, और इसके बाद सल्फर हेक्साक्लोराइड एस एफ सिक्स। निम्नलिखित में से किसने बिग बैंग सिद्धांत को प्रस्तुत किया था? ऑप्शन बी जॉर्ज लेमेंटियर। ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित तीन सिद्धांत हैं। Big bang theory George Lemaitre के द्वारा, साम्यावस्था सिद्धांत थॉमस गोल्ड एवं हरमन बांडी के द्वारा और दोलन सिद्धांत डॉक्टर एलन संडेज के द्वारा। सर्वाधिक मान्यता प्राप्त बेल्जियम के खगोल शास्त्री एवं पादरी जॉर्ज लेमेंटियर की बिग बैंग थ्योरी है। इसके अनुसार ब्रह्मांड का निर्माण पंद्रह अरब, यहाँ पे अरब छूट गया, पंद्रह अरब वर्ष पूर्व एक विशाल अग्निकुंड था जिसका निर्माण जो है भारी पदार्थों से हुआ। इसमें अचानक विस्फोट के कारण पदार्थों का बिखराव हुआ जिससे काले और सामान्य पदार्थ निर्मित हुए, जिनके मिलने से अनेक ब्रह्मांडीय पिंडों का सृजन हुआ। जवाहरलाल नेहरू अर्बन रिन्यूअल मिशन की शुरुआत कब हुई थी? सैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन दिसंबर 2005 को। इसके उद्देश्य थे अर्ध शहरी क्षेत्रों, बाहरी आबादी और शहरी गलियारों सहित अभिजात शहरों का नियोजित विकास और शहरी गरीबों को बेहतर बुनियादी सेवाएं उपलब्ध कराना। स्वाइन फ्लू का वाहक है? ऑप्शन बी हो जाएगा वायरस है। स्वाइन फ्लू बुखार जिसे कि एच वन एन वन के नाम से भी जाना जाता है, खासतौर से सूअरों के श्वसन तंत्र से निकले वायरस के कारण होता है, जिसकी चपेट में आने पर कोई भी इन्फ्लुएंजा का शिकार हो सकता है। The substance and the shadow किसकी आत्मकथा है?
Option D Dilip Kumar.
निम्नलिखित में से कौन सा एक तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? ऑप्शन ए मणिपुर का केबुल लामजाओ राष्ट्रीय पार्क जो है तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। यह लोकटक झील पर स्थित है जो कि संगई हिरन के लिए प्रसिद्ध है। कलेसर नेशनल पार्क हरियाणा में है, जबकि केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान में है, जो कि साइबेरियन क्रेन के लिए प्रसिद्ध है। कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में। टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है?
ऑप्शन सी, मूंगफली की फसल से टिक्का रोग संबंधित है। मूंगफली का टिक्का रोग पत्ती के दोनों सतहों पर गोल गोल धब्बे पड़ जाने के कारण होता है। इसका कारक है सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा। तंबाकू का मोज़ेक रोग टोबैको मोज़ेक वायरस के कारण होता है, जो कि फेमस है। गन्ना का लाल सड़न रोग कोलेटोट्राइकम फालकेटम नामक फफूंद के द्वारा होता है। लीजा किससे संबंधित है? लीसा। ऑप्शन ए, जैविक खेती से। लीसा का फुल फॉर्म क्या है? Low external input for sustainable agriculture. चंद्र ग्रहण घटित होता है कब? ऑप्शन बी हो जाएगा, पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में जब आ जाता है तो उसे चंद्र ग्रहण की घटना कहते हैं। ठीक है, चंद्र ग्रहण जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाता है तो सूर्य का रोशनी जो है चंद्रमा तक नहीं पहुंच पाता और पृथ्वी की छाया के कारण उस पर अंधेरा पड़ जाता है। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा की रात को होता है। सूर्य ग्रहण यह स्थिति तब बनती है जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाए और पृथ्वी पर सूर्य का प्रकाश न पड़कर चंद्रमा की परछाई पड़े। और सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या को होता है। प्रत्येक अमावस्या को सूर्य ग्रहण एवं प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण लगना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि चंद्रमा अपने अक्ष पर पाँच डिग्री झुका हुआ है। एक वर्ष में अधिकतम सात बार चंद्र ग्रहण एवं सूर्य ग्रहण की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। पूर्ण सूर्य ग्रहण तो होता है लेकिन पूर्ण चंद्र ग्रहण नहीं होता है, क्योंकि ऐसा होता है सूर्य चंद्रमा पृथ्वी के आकार में बहुत ज़्यादा अंतर के कारण। सूर्य ग्रहण के समय जो है अल्ट्रावायलेट किरणें निकलती है, पराबैंगनी किरणें निकलती है, इसलिए नंगी आंखों से इन्हें नहीं देखना चाहिए। पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के परिधीय क्षेत्रों में हीरक वलय डायमंड रिंग की स्थिति बनती है। खुले बाजार की क्रियाएं निम्नलिखित में से किस नीति से संबंधित है? ऑप्शन बी हो जाएगा मौद्रिक नीति। खुले बाजार की क्रियाएं जब बाजार में तरलता लिक्विडिटी बढ़ती है अथवा घटती है तब आरबीआई द्वारा विभिन्न प्रकार की भारतीय सरकार के नाम की सिक्योरिटीज, बॉन्ड्स और ट्रेजरी बिल्स को खुले बाजार में चलाया जाता है ताकि बढ़ी हुई तरलता जरूरत अनुसार घटे या फिर बढ़े। भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक है? ऑप्शन सी तृतीयक क्षेत्र, मतलब इसको सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है। प्राथमिक क्षेत्र, इसके अंतर्गत कृषि और संबंधित क्षेत्र, वानिकी, मत्स्यन और खनन और उत्खनन शामिल है। सेकेंडरी सेक्टर, इसके अंतर्गत अर्थव्यवस्था की विनिर्मित वस्तुओं के उत्पादन का लेखांकन किया जाता है। विनिर्माण, निर्माण, गैस, जल विद्युत आपूर्ति इसमें शामिल है।
तृतीय सेक्टर को सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है। यह क्षेत्र अर्थव्यवस्था के प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र को अपनी उपयोगी सेवाएं प्रदान करता है, जैसे परिवहन एवं संचार, बैंकिंग, बीमा, भंडारण, व्यापार, सामुदायिक सेवा, लोक प्रशासन इत्यादि। 2011 की जनगणना के अनुसार महिलाओं की साक्षरता दर सबसे अधिक किस राज्य में है? ऑप्शन बी, केरल में। पुरुष और महिला साक्षरता में सबसे अधिक केरल, क्रमशः कितना है? पुरुष है छियानवे दशमलव एक प्रतिशत और महिला बानवे दशमलव एक प्रतिशत। पुरुष और महिला साक्षरता दर सबसे कम बिहार में, पुरुष है इकहत्तर दशमलव दो प्रतिशत और महिलाओं का साक्षरता दर बिहार में इक्यावन दशमलव पाँच प्रतिशत। सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला राज्य केरल चौरानवे प्रतिशत और न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत वाला राज्य बिहार इकसठ दशमलव आठ प्रतिशत। सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप इक्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत और न्यूनतम कौन सा है? दादरा एवं नगर हवेली छिहत्तर दशमलव दो प्रतिशत। निम्नलिखित को उनके खनिज अयस्कों के साथ सुमेलित कीजिए। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, रावघाट लौह अयस्क, खेतरी तांबा अयस्क राजस्थान में, जाबर जो है सीसा जस्ता अयस्क ये भी राजस्थान, बालाघाट मैंगनीज अयस्क। ठीक है, रावघाट छत्तीसगढ़, खेतरी राजस्थान, जाबर भी राजस्थान और बालाघाट मध्य प्रदेश। आर्थिक नियोजन विषय है किस सूची का? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या विशेष सूची? ऑप्शन सी समवर्ती सूची का। सातवीं अनुसूची में विधायी शक्तियों का वितरण शामिल है। तीन भागों में बांटा गया, संघ सूची या सूची एक। इसमें सौ विषय हैं जिन पर संघ को मतलब केंद्र को विधि बनाने की शक्ति है, जैसे रक्षा और प्रतिरक्षा, विदेश कार्य, बैंकिंग, बीमा, करेंसी और सिक्के, संघ के शुल्क और कर, रेलवे, जनगणना, डाकघर बचत बैंक इत्यादि। राज्य सूची या सूची दो में इकसठ विषय शामिल हैं जिन पे कानून बनाने की शक्ति राज्य विधानमंडल को है, जैसे लोक व्यवस्था और पुलिस, स्थानीय शासन या पंचायती राज, लोक स्वास्थ्य, कृषि, मत्स्यिकी, राज्य के कर और शुल्क, भूमि सुधार और रेलवे पुलिस। रेलवे जो है संघ सूची में है, लेकिन रेलवे पुलिस राज्य सूची। समवर्ती सूची या सूची तीन, इसमें संघ और राज्य के विधानमंडल को बावन विषयों पर समवर्ती शक्ति मिलती है, मतलब दोनों ही कानून बना सकते हैं, जैसे दंड की प्रक्रिया, सिविल प्रक्रिया, आपराधिक मामले, विवाह, संविदा, अपकृत न्यास, श्रम कल्याण, आर्थिक और सामाजिक योजना, आर्थिक नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, विवाह, विवाह विच्छेद, गोद लेना, शिक्षा, वन, नापतोल, जंगली जानवर एवं पक्षियों की रक्षा। ये चार जो है शिक्षा से लेके बाकी जो है इसे बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में लाया गया था।
अपशिष्ट विषय केंद्र के अधीन है, जैसे अंतरिक्ष अनुसंधान। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? घास के मैदान और देश का नाम दिया गया है। ऑप्शन बी पुस्टाज हंगरी में कहते हैं घास के मैदान को। पंपास दक्षिण अमेरिका में कहते हैं, बेल्ट दक्षिण अफ्रीका में, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, प्रेरी उत्तरी अमेरिका, स्टेपी यूक्रेन और दक्षिणी पश्चिमी रूस में, कैंपोस ब्राजील में और कैंटरबरी न्यूजीलैंड में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? चार कथन दिए गए हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा, चारों ही कथन सत्य हैं। प्रकाश के अपवर्तन के कारण हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ समय पूर्व ही सूर्य दिखाई देता है। अपवर्तन के कारण क्षितिज के समीप सूर्य और चंद्रमा दीर्घ वृत्ताकार दिखाई देते हैं। सूर्य प्रकाश के अदृश्य भाग से कुछ बैक्टीरिया द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जाता है और सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के लाल रंग का प्रतीत होने का कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है। तो ये चारों ही कथन सत्य हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी साबित होगा। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। परीक्षा की तिथि जो है ईएसआई की सत्रह मई डिसाइड की गई है। तो हम लोगों के पास ढाई महीने का समय है। अब से आपको रोज़ ही मेरे चैनल के द्वारा वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।